Hello friends, welcome to Super Technicals. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप flipkart पे कैसे UPI Id बना सकते हैं और उसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना flipkart को प्ले स्टोर से या ऐप स्टोर से अपडेट कर लेना है। इसके बाद आपको इसके होम पेज में यहाँ पे ये जो स्कैन एंड पे का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन को आपको टैप करना है। टैप करेंगे इस ऑप्शन के ऊपर, देखिए इस पेज में आ जाएंगे आप यहाँ पे, और यहाँ पे आपको ऐड बैंक एंड एक्टिवेट के ऊपर आपको सिंपली टैप कर देना है। टैप करेंगे तो आपके सामने बैंकों की लिस्ट आ जाएगी। तो इसमें से आप अपनी बैंक को चूज़ कर सकते हैं। बहुत लंबी लिस्ट है, यदि ना मिले तो आप सिंपली ये जो ऊपर सर्च बार है, इस सर्च बार में अपने बैंक के आगे के दो तीन लेटर्स लिखेंगे और आपकी बैंक आ जाएगी। तो उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है, टैप करके सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है तो मैं इसको सिंपली टैप करके सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। अब यहाँ पे आपको अलाउ कर देना है, फिर से अलाउ कर देना है और ये आपके फ़ोन से एक वेरिफिकेशन मैसेज भेजेगा बैंक को अकाउंट वेरीफाई करने के लिए। ठीक है, देखिए ये वेरिफिकेशन प्रोसेस होगी। उसके बाद आपके बैंक अकाउंट यहाँ पे शो करेंगे। तो मेरा यहाँ पे तीन अकाउंट है, आपका सिंगल भी हो सकता है। तो जिस भी अकाउंट को आपको ऐड करना हो उसी अकाउंट के ऊपर आपको टैप करना है। टैप करेंगे और आपका बैंक अकाउंट ऐड हो जाएगा। अब इस अकाउंट को आपको एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पे एक्टिवेट नाउ के ऊपर आपको टैप करेंगे। टैप करेंगे तो आपके एटीएम का ये लास्ट सिक्स डिजिट आपसे पूछेगा और उसकी मंथ एक्सपायरी पूछेगा। तो वो इन्फॉर्मेशन आपको आपके एटीएम में देख के यहाँ पे फिल कर देनी है। फिल करेंगे ये इन्फॉर्मेशन। इसके बाद आपको यूपीआई पिन बनाने को बोलेगा। ट्रांजैक्शन के लिए जो यूपीआई पिन हम बनाते हैं गूगल पे, फ़ोन पे में जैसे, तो वैसे ही हमको यहाँ पे यूपीआई पिन बना लेना है। और पिन बनाने के बाद आपकी UPI ID successfully create हो जाएगी। यहाँ पे यहाँ यहाँ आपकी UPI ID शो होगी। अब चलिए चलते हैं होम पेज में और आपको इससे मैं शॉपिंग करके भी दिखाऊंगा और स्कैन करके पेमेंट करके भी बताऊंगा कि कैसे इससे पेमेंट होगी। तो सबसे पहले एक प्रोडक्ट सर्च कर लेते हैं। मुझे सैनिटाइज़र के स्प्रे बॉटल्स चाहिए तो इसको मैं सर्च कर ले रहा हूँ। और सर्च करने के बाद जैसे हम सिंपली उस प्रोडक्ट को सेलेक्ट करेंगे, टैप करेंगे, टैप करके उस प्रोडक्ट को हम ओपन करेंगे। यहाँ पे ये ओपन हो गया। अब यहाँ पे हम प्लेस ऑर्डर के ऊपर आप टैप करेंगे। ठीक है, सिंपली जैसे जैसे हम शॉपिंग करते हैं एकदम सेम वैसे प्रोसीजर तो कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पे आपको देखिए यू आपको flipkart UPI का ऑप्शन शो हो रहा होगा, तो आपको सिंपली उसको सेलेक्ट करके पे के ऊपर टैप करना है। टैप करेंगे। अब उसके बाद आपने जो यूपीआई पिन बनाया था वो यूपीआई पिन यहाँ पे फिल कर देंगे और आपकी पेमेंट हो जाएगी और आपके अकाउंट से अमाउंट डेबिट हो जाएगी और आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ऑर्डर प्लेस हो चुका है। अब चलिए चलते हैं स्कैन करके किसी को पे करना है तो फिर से हम ये होम पेज पे स्कैन एंड पे का ऑप्शन के ऊपर टैप करेंगे। टैप करेंगे तो आपके सामने कैमरा की परमिशन मांगेगा इस प्रकार, तो आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है कैमरा परमिशन के लिए। यहाँ पे भी आप अलाउ कर देंगे। उसके बाद आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। किसी भी क्यूआर कोड को आप स्कैन करके यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। जो भी अमाउंट आपको फिल करनी हो फिल कर लेंगे और उसके बाद पे के ऊपर टैप करेंगे।
टैप करेंगे यहाँ पे। अब इसके बाद आपको यूपीआई पिन जो आपने बनाया होगा वो यूपीआई पिन यहाँ पे फिल करना है और आपकी पेमेंट सामने वाले को हो जाएगी। तो इस प्रकार फ्रेंड्स हम flipkart me UPI Id बना के उसका यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video.